क्या पेपर में जब आप संधि के प्रश्न देखते हैं तो आपके पसीने छूट जाते हैं, आप उस क्वेश्चन को गलत करके आ जाते हैं? अरे हरे हरे हरे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज का वीडियो शुरू से अंत तक देख लीजिए। संधि का अगर एक भी प्रश्न आपसे छूट जाए तो मुझे आकर कहना। केवल दो से तीन सेकंड में आप सभी संधियों को पहचानेंगे, सभी संधियों का संधि विच्छेद भी करेंगे। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो में हम सामान्य हिंदी का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक संधि को कवर करने वाले हैं, इतनी शानदार तरीके से कि आपको कुछ याद नहीं करना पड़ेगा, बस आप सुनते हुए चलिए। चलिए फिर बिल्कुल देर नहीं करते हुए सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये क्लास सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों संधि को शुरू से समझाता हूँ बिल्कुल बेसिक से, जिससे कि आपके मन का सारा भय दूर हो जाए। सबसे पहले बात करते हैं कि सर संधि है क्या। तो भाई संधि क्या है? दो वर्णों के परस्पर मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को संधि कहते हैं। भाई दो वर्ण, जैसे मान लीजिए एक हमने मिलाया विद्या, समझा रहा हूँ सुनिएगा, विद्या धन आलय, तो यहाँ पर किसका किसका मेल होगा? इसका लास्ट वर्ण मतलब कि बड़ा आ और उसका पहले वाला, इसका पहला वर्ण मतलब बड़ा आ, ठीक है। इन दोनों को मिलाने के बाद जो परिवर्तन होकर बड़ा आ बनेगा इसको ही क्या कहते हैं? इसको ही संधि कहते हैं। अब ये विद्याधन आलय बदल कर हो जाएगा विद्यालय, तो इसी को क्या कहते हैं? इसी को आपके संधि कहते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि दो वर्णों की, देखिए भाई ये दोनों वर्ण हैं, इनके परस्पर मेल से, परस्पर मेल हो गया, ठीक है, से होने वाला विकार जो दो बड़ा आ था वो एक बड़ा आ हो गया, या परिवर्तन, जो परिवर्तन हो रहा है विकार या परिवर्तन को संधि कहते हैं। तो संधि आपके समझ में आगे होगी। देखिए अभी जो समझाया हूँ नीचे वही लिखा गया है, ठीक है, क्योंकि आपको पूरा नोट्स प्रोवाइड कराना है इसलिए हमने सब कुछ लिख दिया है। देखिएगा संधि संस्कृत का शब्द है, दो शब्द या पद जब एक दूसरे के पास होते हैं, जैसे विद्याधन आलय में आपके दो शब्द थे ये, या फिर ऐसे पद कह सकते हैं, शब्द पद एक ही बात होती है, तो दो शब्द या पद हैं, ठीक है, क्या होते हैं, एक दूसरे के पास हैं, देखिए एक दूसरे के पास हैं, तब उच्चारण की सुविधा के लिए पहले शब्द के अंतिम, मैंने आपको समझाया था कि इसका अंतिम, ठीक है, इसका अंतिम बड़ा और दूसरे शब्द के प्रारंभिक, इसका प्रारंभिक, ठीक है, अक्षर एक दूसरे से मिल जाते हैं। संधि में जब दो अक्षर या वर्ण मिलते हैं तब उनकी मिलावट से विकार उत्पन्न होता है। विकार मतलब परिवर्तन, भाई दो बड़ा आ परिवर्तित होकर एक बड़ा आ हो गया, तो वर्णों की यही विकार जन्य मिलावट संधि है। यही जो मिलावट हो रही है, जो विकार उत्पन्न हो रहा है, इसी को संधि कहते हैं। बहुत ही साधारण है, आपके समझ में आ गया होगा। चलिए फिर बिल्कुल देर न करते हुए आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे आपके लिए क्या दिया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सुनिएगा कि इस मिलावट को समझकर वर्णों को अलग करते हुए पदों का अलग अलग कर देना संधि विच्छेद। भाई संधि विच्छेद क्या है? मान लीजिए मैंने आपको दिया पुस्तकालय, ठीक है, मैंने आपको एक शब्द दे दिया कि पुस्तकालय, बेटा इसका संधि विच्छेद करके दिखा, तो आप क्या कहेंगे कि भाई इस मिलावट को समझ करके, मतलब किस तरीके से मिलावट हुआ है, इसको वर्णों को अलग अलग कर देना। हम इसको कर देंगे कि पुस्तक, धन आलय बराबर बना है पुस्तक आपके आलय, ठीक है। तो इसके वर्णों को हमने अलग अलग करते हुए पदों को भी अलग अलग कर दिया। क्या कर दिया? दो पद अलग अलग कर दिए। जो दो पद मिलकर एक पद बना हुआ था इसको हमने अलग अलग कर दिया, पुस्तक और आलय दो पद बना दिया। इसी अलग अलग करने को संधि विच्छेद कहते हैं। तो भाई पुस्तकालय का संधि विच्छेद पुस्तक धन आलय हो गया। तो बहुत ही साधारण सी बात है। आगे बढ़ता हूँ, आगे बढ़ता हूँ। अब आपको संधि और संधि विच्छेद में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऐसे ही बिल्कुल सारी प्रॉब्लम आपकी हट जाने वाली है। बस आपको वीडियो को ध्यान से सुनना है, आपको बिल्कुल भी जद्दोजहद नहीं करनी है। मैं इसके नोट्स आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ऊपर मैंने आपको अपना नंबर दे दिया है, उसी नंबर पर व्हाट्सअप कर देना, इसकी पीडीएफ फाइल आपके पास पहुंच जाएगी। कुछ नोट नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, बस आपको ध्यान से सुनना है बस। अब देखिएगा, मैं जद्दोजहद बिल्कुल भी आपको करनी ही नहीं है, बहुत अच्छी तरीके से सबको समझाते हुए चल रहा हूँ, सुनिएगा बस, नोट्स मैं आपको दिलवा दूंगा। अब बात करते हैं कि संधि के भेद कितने होते हैं। भाई वर्णों के आधार पर संधि के तीन भेद होते हैं। सीधा क्वेश्चन पेपर में आता है सारे EXAM में। कितने भेद हैं भाई संधि के? तो संधि के तीन भेद हैं। कौन कौन से? स्वर संधि, व्यंजन संधि और आपके visarg sandhi. आइए समझते हैं कि स्वर, व्यंजन और visarg sandhi होती क्या है। देखिए साधारण समझ लीजिए, स्वर संधि वहां पर होती है कि जहां पर आपके स्वर प्लस स्वर का मेल होता है, वो होती है आपके स्वर संधि। व्यंजन संधि क्या होती है? जब व्यंजन का मेल आपके, जब व्यंजन का मेल स्वर अथवा व्यंजन से होता है, स्वर अथवा व्यंजन से होता है तो होती है व्यंजन संधि। और visarg sandhi का मतलब होता है कि जब विसर्ग का मेल स्वर अथवा व्यंजन से होता है तो होती है आपकी visarg sandhi. तो ये तीनों संधियां आपको अलग अलग से समझनी है। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं स्वर संधि की। सबसे पहले यहाँ पर क्या बात करते हैं? स्वर संधि की। तो जैसे कि पीछे मैंने आपको बताया, जैसा कि मैंने आपको पीछे बताया कि दो स्वरों के मेल से, दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार अथवा रूप परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। भाई जब दो स्वरों का मेल हो रहा है उसके बाद जो विकार और रूप परिवर्तन हो रहा है इसी को स्वर संधि कहते हैं। मतलब इस तरफ भी आपके स्वर है और इस तरफ भी स्वर है। जैसे हमने अभी आपके बड़ा आ और बड़ा आ मिलाकर बड़ा आ बनाया था, तो देखिए आपके दोनों स्वर हैं और उन्हीं का मेल हो रहा है। तो जब दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार अथवा रूप परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। इनके कितने भेद हैं भाई? इनके आपके पांच भेद होते हैं। संधि के तीन भेद, लेकिन स्वर संधि के पांच भेद कौन कौन से, आइए बताता हूँ। भाई ध्यान से सुनिए कि संधि के पांच भेद कौन से हैं। दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि और अयादि स्वर संधि। यहीं पर आप लोगों का डर हो जाता है और यहीं पर आपको ये चीज़ें हार्ड लगने लगती हैं। लेकिन ये संधियां जो आपको कठिन लगती हैं कभी-कभी, ये सारे आपके जो डर हैं मैं उसको दूर कर देने वाला हूँ। बस आपको अपने कान खुले रखने हैं, दोनों कान को अपने खुले रखना भाई साहब, आपका सारा भय दूर हो जाएगा। बस सुनते रहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे दीर्घ स्वर संधि की। दीर्घ स्वर संधि पेपर में आता है। आइए आपको एक लाइन में समझाता हूँ कि इसका अर्थ क्या है, मतलब क्या है। यहाँ पर देखिएगा, देखिएगा केवल दोस्तों मैंने ना आपको कुछ लिखने का प्रश्न नहीं किया, एक फार्मूला मैंने आपके लिए लिख दिया। मैंने कहा कि आपके लिए परिभाषा बनाकर लाऊंगा, आपको कठिन लगेगा। मैंने कहा फार्मूला हटाते हैं, मतलब कि परिभाषा हटाते हैं, डिफिनीशन हटाते हैं, केवल फार्मूला आपको समझा देते हैं, वहीं से बात क्लियर हो जाएगी। भाई अब देखिए फार्मूला क्या है कि जब आ या फिर बड़ा आ का मेल आ अथवा बड़ा आ से होता है तो बड़ा हो जाता है। भाई हमने पीछे भी देखा था कि जब हमने बड़ा आ को बड़ा आ से मिलाया तो बड़ा आ ही क्यों हुआ? आप पूछ सकते हैं कि बड़ा आ ही क्यों हुआ, क्योंकि ये फार्मूला, ये सूत्र है कि जब आपके छोटा आ अथवा बड़ा आ का मेल छोटा आ अथवा बड़ा आ से होता है तो आपके बड़ा आ हो जाता है। ये विकार परिवर्तन होता है, इसको समझना है। भाई छोटी बड़ी का आपके जब मेल होगा छोटी बड़ी से तो बड़ी ई हो जाएगी। इसी तरीके से छोटा ऊ बड़ा ऊ का मेल जब छोटा ऊ बड़ा ऊ से होगा तो बड़ा ऊ हो जाएगा, और जब री री का मेल होगा तो बड़ी री हो जाएगी। ये होता है परिवर्तन, ये आपको थोड़ा समझना पड़ता है। आप इसको फार्मूलों को या तो रट लीजिए फिर समझ लीजिए कि हर स्थिति में बड़ा आ होगा, बड़ी ई होगा, बड़ा ऊ होगा और आपकी बड़ी री होगी। ठीक है, ठीक है, तो आप इसको समझ लीजिए, याद कर लीजिए जो आपके मन में आए, लेकिन इसको समझना अति महत्वपूर्ण है। अब इसके बेस पर कुछ उदाहरण बता रहा हूँ जो आपके लिए अमोघ है। आप कहते हैं अमोघ का अर्थ होता है कि ये बिल्कुल भी आपसे दूर जाने वाला नहीं है, इन्हीं में से आपके पेपर में आता है। चलिए दिखाता हूँ मैं, उदाहरण को देख लीजिए। जैसे यहाँ पर तो आपके दिया गया है कि अन्न धन अभाव वर्ण क्या होगा, तो आपने कहा अन्नाभाव होगा। अन्न में दोस्तों देखेंगे तो अन्न की बात करते हैं, भाई आपको वर्ण विच्छेद तो आता है ना। जैसे आपको यहाँ पर अन्न लिखा गया है तो अगर इसका वर्ण विच्छेद करना होगा तो आप कैसे करेंगे? इसका वर्ण विच्छेद है कि यहाँ पर आ प्लस आपके न प्लस में भाई आपके पूरा न प्लस में आ, ये इसका वर्ण विच्छेद है। इन वर्णों से मिलकर ये बना हुआ है। ये वर्ण विच्छेद आपको आना चाहिए पहले से, तभी संधि समझ में आएगी। ठीक है, एक बार कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि किसको किसको वर्ण विच्छेद आता है। जिनको भाई कमेंट करना है, अगर आप में से अधिक लोग कहेंगे कि वर्ण विच्छेद आता है ये लिखिएगा, फिर नहीं आता है, दोनों में से मैं कमेंट देखूंगा, अगर मेजॉरिटी जिसकी रहेगी, या फिर अगर आप लोगों में से कुछ लोग कहेंगे कि वर्ण विच्छेद नहीं आता है तो एक वीडियो वर्ण विच्छेद के ऊपर भी बना दूंगा। लेकिन कमेंट करना है, या तो लिखना है कि वर्ण विच्छेद आता है या तो लिखना है कि वर्ण विच्छेद नहीं आता है, दोनों में से आपको ऑफलाइन कमेंट अवश्य ही करना है, मैं आपके कमेंट पढ़ूंगा। अब देखिएगा, ये जब आपने वर्ण विच्छेद कर, कर दिया अन्न में, और यहाँ पर आपने देखा कि लास्ट वाला वर्ण क्या है भाई, संधि में क्या सुना था कि प्रथम जो आपके पद आ रहा है, शब्द आ रहा है, उसका आखिरी वर्ण, तो इसका आखिरी वर्ण क्या है, आ है, और जो दूसरा पद है उसका प्रारंभिक वर्ण, उसका प्रारंभिक वर्ण क्या है, आ है, सीधे दिख रहा है। और आ आ के बाद मिलकर क्या बनता है, तो पीछे हमने रूल देख लिया कि किसी भी दशा में जब आ के साथ आ मिलेगा तो बड़ा आ ही बनेगा, तो हमने बड़ा आ बना दिया। तो देखिएगा भाई अन्न और अभाव मिलाकर हमने अन्न अभाव, यहाँ पर देखिए बड़ा आ गया, तो यही नियम है। यहाँ पर भी देख लीजिए शिव धन आलय, तो भाई शिव में आपके व के साथ ये इस तरीके से आपके वर्ण विच्छेद है, तो लास्ट वाला व मिल गया और आगे बड़ा आ है, तो जब भाई आ के साथ आपके बड़ा आ मिलेगा फिर भी आपका बड़ा आ ही बनेगा, हर स्थिति में बड़ा आ ही बनना है। तो शिवालय बन गया, देख लीजिए शिवालय बन गया। सीधा ऐसे क्वेश्चन आपसे आता है कि शिवालय का संधि विच्छेद कीजिए, या फिर पूछेगा कि शिवालय में कौन सी संधि है, तो तुरंत आपको बता देना है कि इसमें तो सर आपके दीर्घ संधि है, इसमें आपके दीर्घ संधि है। ऐसे क्वेश्चन आएगा पेपर में कि भाई बताइए कि शिवालय में कौन सी संधि है, तो आप कहेंगे कि दीर्घ संधि है। ऐसे क्वेश्चन आएगा पेपर। बस देखिएगा भोजन धन आलय बराबर क्या होता है भाई, आपके भोजन, आपके भोजनालय होता है। यहाँ पर भी छोटा आ, यहाँ पर भी बड़ा आ, तो छोटा बड़ा मिलकर आपके भोजनालय बन गया। और पीछे मैंने आपके विद्याधन आलय बता ही दिया था कि भाई आपके यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए कि विद्याधन आलय विद्या आपके विद्यालय, उसी तरीके से विद्याधन अर्थी, तो भाई बड़ा आ के साथ आपके छोटा आ मिल गया तो भी बड़ा आ बन गया और विद्यार्थी बन गया, ठीक है, क्लियर है, ये भी क्लियर होगा। आगे समझाता हूँ, ये जितने आपको उदाहरण बता रहा हूँ ये सारे उदाहरण आपके अमोघ हैं, इसी में से पेपर में आपके आना है। अब यहाँ पर देखिएगा भाई आपके अगला कि गिरिधन इंद्र बाबू गिरीन्द्र, भाई गिरी में क्या है आपके, गिरी में छो बड़ी ई है और आपके इंद्र में आपके छोटा आपके इंद्र, ठीक है, यहाँ पर छोटी है और बड़ी ई के साथ जब आपकी छोटी मिलती है तो क्या बनता है, हर स्थिति में बड़ी ई ही बनना है, तो यहाँ पर देख लीजिए गिरीन्द्र बन गया। इसी तरीके से पृथ्वी धन ईश, भाई बड़ी ई के साथ जब बड़ी ई मिल रही है फिर भी आपके बड़ी ई ही बनेगा, ये आप नहीं कहेंगे सर दो बार ही हो जाएगा, नहीं बड़ी ई ही बनेगा, तो पृथ्वी हो गया। इस तरीके से आप देखिए कि भानुधन उदय, भाई भानु में क्या है देखिए छोटा ऊ है और उदय में क्या है छोटा ऊ है, लेकिन छोटा ऊ जब छोटा ऊ से मिलेगा तो भाई आपके क्या बनेगा, बड़ा ऊ बनेगा ना, तो ये हो गया आपके भानुदय, ठीक है, क्लियर है। इसी तरीके से यहाँ पर भी देख लीजिए कि स्वयंभू, ठीक है, स्वयंभू में बड़ा ऊ, उदय में छोटा ऊ, बड़ा ऊ और छोटा ऊ मिलकर आपके बड़ा ऊ बन गया, तो स्वयंभूदय बन गया, ठीक है, स्वयंभूदय बन गया। इसी तरीके से पितृधन ऋण, पितृ में आपकी री था और ऋण में भी री था, री री के मिलने के बाद भी आपका री बन गया तो पितृण बन गया। ये आपको समझना है, ये क्वेश्चन एक बार आया था, बच्चे भूल कर देते हैं कहीं कहीं पर, इसको गुण संधि लगा देते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें आपको गुण संधि बिल्कुल भी लगानी नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि भाई आपके पितृण अगर आ जाए कि पितृण में कौन सी संधि है, तो आप कहेंगे कि पितृण में आपके आपके दीर्घ संधि है, दीर्घ स्वर संधि है। यह अति महत्वपूर्ण बात है, इसको मैं स्टार मार्क लगा दे रहा हूँ। अगर क्वेश्चन आ जाए कि मातृण में पितृण में कौन सी संधि है तो आपको दीर्घ संधि बतानी है, ये स्टार मार्क लगाकर नोट कर लेना, यहाँ पर आप लोग फंस जाते हैं कभी कभी। अब बात करते हैं कि गिरिधन ईश्वर क्या होता है, तो गिरीश होता है। भाई गिरी में छोटा ई, ठीक है, और ईश में बड़ी ई, ठीक है, छोटी ई बड़ी मिलकर आपके बड़ी ई बन गया तो गिरीश बन गया। ये बहुत महत्वपूर्ण था, मुझे लगता है आपको ये संधि समझ में आ गई होगी। तो भाई आज की क्लास में केवल इतना ही, ज़्यादा बता दूंगा आप लोग भूल जाएंगे। तो आज की क्लास में केवल आपको मैंने दीर्घ संधि पढ़ा दिया है। अब जब कल की क्लास होगी तो आपको संधि का बेसिक नहीं पढ़ाना है, इसलिए ये चारों संधियाँ मैं आपको कंप्लीट कर दूंगा। ये चारों संधियाँ आपको पूरी कल कंप्लीट हो जाएंगी, ठीक है। तो कल रात के नौ बजे आपको जुड़ना है ये चारों संधि पढ़ने के लिए। इसके अलावा vyanjan sandhi और आपके visarg sandhi दोनों को एक एक क्लास में कंप्लीट कर देंगे। तो भाई आपके लिए चार क्लासें होंगी, चार क्लास में संधि पूरा कंप्लीट। संधि का एक भी प्रश्न आपसे बाहर आ जाए तो आप मुझसे कहिएगा सर आपने कहा तो था लेकिन बाहर आ गया। आप बताना, आप करके आओगे, आपको कॉन्फिडेंस रहेगा, आपको कुछ याद नहीं करना है, केवल आपको ये पीडीएफ फाइल आपको ले लेनी है। कहाँ से? हमारे इस आपके हमारे इस नंबर से nine five eight zero four eight two six three eight. किसी भी तरीके के आपके अगर आपको चैप्टर वाइज हिंदी के नोट्स चाहिए, क्विज चाहिए, किसी भी प्रकार की चीज़ चाहिए तो हमारा ये नंबर है, इस पर हमें आप व्हाट्सअप मैसेज करके पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। सारे पीडीएफ को ले लीजिए, पीडीएफ से आप अपना रिवीजन करिए, बस आपको कोई भी नोट्स नहीं बनाना है। अगर चाहते हो एडिशनल में तो बना लो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पीडीएफ से नोट्स बना लेना, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। कुछ लोग होते हैं कि जिनको पीडीएफ से पढ़ने में मजा नहीं आता है, वो कहते हैं सर नोट्स हमारा रहेगा तो अच्छा रहेगा, तो भाई पीडीएफ ले लो, वहाँ से अपना नोट्स क्रिएट कर लो। अब सच सच बताना कमेंट बॉक्स में, मैं आप मैं आपका ऑफलाइन कमेंट पढ़ सकता हूँ बस, तो मैं आपका ऑफलाइन कमेंट देखना चाहूँगा कि आपको ये sandhi वाला चैप्टर जो आप लोगों की भारी मांग थी, सर आप थ्योरी पढ़ाइए थ्योरी पढ़ाइए, तो sandhi की पहली क्लास कैसी लगी है, sandhi की पहली क्लास में आपको कितना समझ में आया है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, अगर आप चाहते हैं किसी तरीके से वीडियो मिलते रहे। कल मुलाकात करता हूं sandhi के अगले वीडियो के साथ, जहां पर आपको गुण sandhi, वृद्धि sandhi, यण sandhi और अयत sandhi पढ़ाना है। इस तरीके से पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.